इतनी कथा आपको इसमें पढ़नी है, आपकी इस पुस्तक में पढ़नी है। बहुत ही सुंदर वर्णन है बच्चों, एक एक पंक्ति जो है वो उसका पढ़ो और समझो तो उसका आनंद आ जाता है। अगर आप इस पाठ को थोड़ा सा आनंद लेके पढ़ेंगे तो बहुत मजा आएगा आपको। सार मैंने आपको पहले इसलिए बताया कि अब जब आप पढ़ेंगे तो आप केवल शब्दों को सुनने मात्र से आपको इसका अर्थ समझ में आने लगे। अब हम एक एक लाइन पढ़ते हैं। अब पहली पंक्ति जो है वो राम कह रहे हैं। किससे कह रहे हैं? परशुराम से कह रहे हैं। सभा है, सभा लगी है, सीता का स्वयंवर है। सीता के स्वयंवर की कथा आपको पता होगी, नहीं पता है तो एक बार सुन लीजिए। सीता जो थी वो अपने घर में कुछ काम कर रही थी, सफाई कर रही थी, तो उन्होंने शंकर का धनुष वहां रखा था था तो उन्होंने उस शंकर के धनुष को ऐसे करके उठाया और उसको साफ कर दिया। तो राजा जनक उनके पिता देख रहे थे, उन्होंने कहा इतना भारी धनुष, विशालकाय धनुष मेरी बेटी, मेरी कोमल बेटी ने उठा लिया, तो इसका विवाह भी किसी ऐसे ही बहादुर व्यक्ति से होना चाहिए जो सीता के योग्य हो। तो उन्होंने एक स्वयंवर रचा और लोगों को बुलाया, राजा महाराजाओं को बड़े बड़े, कि जो भी इस धनुष की प्रत्यंचा चढ़ा देगा, प्रत्यंचा जो धनुष में जो डोरी होती है उसको अगर खींच के चढ़ा देगा, मैं उससे ही अपनी सीता का विवाह करूंगा, मतलब जो वीर होगा मैं उससे उसका विवाह करूंगा। तो ये था सीता स्वयंवर। तो उस समय बहुत से बड़े बड़े राजा महाराजा जो थे वो वहाँ दरबार में आए। विश्वामित्र जो थे उनके पास राम और लक्ष्मण पढ़ने के लिए विद्या ग्रहण करने गए हुए थे। तो विश्वामित्र वापस अयोध्या जाते समय इन दोनों राजकुमारों को लेकर के वहां पहुंच गए। और विश्वामित्र इतने महान मुनि थे तो उनको तो पता था कि ये होगा ऐसा और कोई नहीं कर पाएगा और राम इसको तोड़ेंगे और सीता का विवाह होगा। तो वो लेकर के वहां पहुंचे। तो उस समय राम जो है, राम जब सारे राजाओं ने वो तोड़ा, कोशिश करी उसको उठाने की, तो किसी से वो धनुष हिलाए नहीं हिला, प्रत्यंचा चढ़ाना तो बहुत दूर की बात है। तो उस समय राम ने अपने मुनि विश्वामित्र से आज्ञा लेकर के उसकी प्रत्यंचा चढ़ाने के लिए धनुष को उठाया। जैसे ही उठाया, क्योंकि वो धनुष पुराना था, वो टूट गया। और टूटा कैसे? जब टूटा तो बड़ी जोर का टंकार की आवाज आई और वो धनुष खंडित हो गया। जैसे ही वो आवाज आई, वो आवाज जो थी वो परशुराम के पास तक, कानों तक पहुंची कि धनुष, शंकर का धनुष किसी ने तोड़ दिया। अब तो वो गुस्से से बिलबिलाते हुए वहां से और यहाँ दरबार में पहुंच गए और आके उन्होंने पूछा, कौन है वो, कौन है वो राजा जिसने इस धनुष को, मेरे गुरु शंकर के धनुष को तोड़ दिया। तो उस समय जो राम थे वो हाथ जोड़ करके उनके पास आए और उन्होंने कहा, क्या कहा? नाथ शंभु धनु भंज निहारा, होए है केव एक दास तुम्हारा। वो कहते, नाथ महाराज, शंभु धनु, शंकर का धनुष, भंजन हारा, भंजन मतलब तोड़ने वाला, हो यह के एक दास तुम्हारा, कोई आपका दास ही हो सकता है, मतलब मैं तो आपका सेवक हूँ, मेरे हाथों ये धनुष टूट गया है। आयस काह कहिए किन मोही, वो कह रहे हैं आयस आज्ञा करके बहिए कहिए, कहिन किन मोही, मुझसे कहिए क्या करना है। सुन रिसाए बोले मुन कोही। अब जब राम के ये वचन सुने तो खिजला करके, रसाए करके गुस्से में मुनि क्रोधी, मुनि कोही, कोही मतलब क्रोधी, क्रोधित होकर के मुनिवर बोले परशुराम, क्या बोले?
सेवक सो जो करे सेवकाई, अरे करनी करी करी लड़ाई। बोले सेवक तो वो होता है जो सेवकाई करे, जो हमारी सेवा करे। अरे करनी, अरे मतलब शत्रु, शत्रुता करी है और करी लड़ाई, और क्या काम किया है, लड़ाई का काम किया, तो तुमने तो ये काम करके मुझसे शत्रुता मोल ले ली है। सुनहु राम जेहि शिव धन तोरा, बोलते हैं सुनो राम, जिसने ये शंकर के धनुष को तोड़ा है, सहस बाहु सम सो रिपु मोरा, रिपु मतलब शत्रु, वो सहस्त्र बाहु के समान मेरा रिपु है। रिपु मतलब शत्रु है। सहस्त्र बाहु, वो सहस्त्र बाहु जिसने मेरे पिता को आघात किया था, मैंने पूरा का पूरा क्षत्रिय समाज जड़ से खत्म कर दिया था, तो ऐसे शत्रु के समान है वो, मैं उसका भी पूरा सर्वनाश कर दूंगा। सो बिल गाई सो बिल गाऊ बिहाई समाजा, न तमारे जय हैं सब राजा। तो उन्होंने बोला सो बिलगाओ, बिलगाओ मतलब अलग हो जाए, वो अलग हो जाए, बिहाई मतलब सारे समाज से, ये जितने राजा बैठे हैं इन सब से अलग होकर बाहर आ जाए, न तो मारे जय हैं सब राजा, नहीं तो सारे के सारे राजा मारे जाएंगे। जैसे कक्षा में टीचर कहता है ना, जिसने शैतानी करी वो अपने आप हाथ खड़ा कर दे, नहीं तो पूरे क्लास को पनिशमेंट मिलेगा। <laughs> तो परशुराम, उसने राम ने तो क्या कहा, कोई आपके सेवक ही होगा जिसने तोड़ा होगा महाराज का, ये क्या कहते हैं। तो उन्होंने बोला जिसने तोड़ा है इस पूरे समाज से निकलकर बाहर आ जाए, नहीं तो सारा का सारा राजा समाज मारा जाएगा। सुनि मुनि बचन लखन मुस्काने, सुनि मुनि वचन, अरे परशुराम के मुनि के वचनों को सुनकर लखन मुस्कुराए, लक्ष्मण जी मुस्कुराए। बोले परस धरही अब माने, और परस धरही किसके लिए आया, परशुराम जी के लिए। परश परशुराम जी परश धा, पर, परसा धारण करने वाले, उनके अवमानना करते हुए, उनका निरादर करते हुए बोले, क्या बोले, बहुधन ही तोरी लरकाई, कबहु न असुर कीन गुसाई। बोले महाराज बहुधन ही मतलब बहुत सारी धनु ही, मतलब छोटे छोटे धनुष, बहुत सारे धनुष हमने तो तोड़े हैं। लड़काई मतलब जब हम लड़के थे यानी हम छोटे थे बचपन में, तो हमने बहुत सारे धनुष तोड़े हैं। कबहु ना असी कृषि कीन गुसाई, हमारे किसी बड़े ने हमारे ऊपर कभी इतना गुस्सा नहीं किया। यही धनु पर ममता के ही हेतु, सुन रिसाए कह भृग कुल केतु। वो कहते यह धनु, इस धनुष पर ममता के ही हेतु, इतनी ममता क्यों, इतना प्यार आपको इस धनुष से क्यों है? हमने तो पहले बहुत धनुष तोड़े, किसी ने कुछ नहीं कहा, तो आप इस धनुष पर इतनी आपको प्यार क्यों आ रहा है? सुन रिसाई कह भृग कुल केतु, सुन रिसाई, अब तो उनका गुस्सा और बढ़ गया। कह भृग कुल केतु, भृग कुल, परशुराम जी भृगुकुल के थे, उनके कुल का नाम था भृग, तो भृगुकुल के जो केतु थे वो केतु मतलब होता है पताका, जो भृगुकुल यानी उनके अपनी कुल की पताका यानी अपने कुल के ध्वज के रूप में परशुराम परशुराम जी प्रसिद्ध थे। तो अपने कुल की ध्वजा यानी उनके लिए इनका ये नाम है भृगुकुल केतु, उनको कहा जाता है। परशुराम जी भृगुकुल के अपने वंश के सर्व शिरोमणि मुनि जो थे, उनको गुस्सा आ गया और वो रिसा करके मतलब क्रोधित होकर के उन्होंने कहा, रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न संभाल।
धनु सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार। उन्होंने बोला रे नृप बालक, नृप मतलब राजा के बालक, हे राजपुत्र, काल वश तू आज काल के वश में हो गया है। बोलत तो ही ना समा, तुझे बोलते समय सोच नहीं आ रहा है, समझ नहीं आ रहा है तू क्या बोल रहा है। धनु ही सम त्रिपुरारी धनु, मतलब धनु ही से तू छोटी छोटी धनुष से उसकी तुलना कर रहा है, त्रिपुरारी धनुष की मतलब शंकर के धनुष की तुलना तू छोटे धनुषों से कर रहा है। विदित सकल संसार, विदित मतलब जानता है, सकल मतलब सारा, संसार मतलब जगत, पूरा संसार जानता है इस लक्ष्मण, इस शंकर के धनुष को, और तू इसकी तुलना किससे कर रहा है, बचपन के छोटी छोटी धनु ही से। अब तो उनका गुस्सा जो था वो बर्दाश्त से बाहर हो गया। आगे की पंक्तियां देखिए। लखन कहा हंसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। अभी लक्ष्मण बोले, माँ हंस करके बोले, कहा हंसी, हंसी मतलब हंस कर बोले, हमरे जाना, बोले हम तो ऐसा सोचते हैं, सुनहु देव सब धनुष समाना, हमने तो यही सुना है कि सारे धनुष एक जैसे होते हैं, छोटा हो या बड़ा हो, धनुष तो धनुष है। अभी उन्होंने उनको चिढ़ाने के लिए फिर से बोला, हंसे और हंस करके बोला। किसी को गुस्सा आ रहा है और आप हंस दो तो उसको और गुस्सा आएगा, तो वो हंस करके बोले हमने तो ये सुना है सारे धनुष एक जैसे होते हैं। का क्षति लाभ जून धनु तोरे, उन्होंने इसमें क्या क्षति लाभ, इसमें क्या हानि हो गई, क्या लाभ हुआ। जून मतलब पुराना, धनु मतलब धनुष, तोड़े मतलब तोड़ना, इस पुराने धनुष को तोड़ने से क्या लाभ क्या हानि, इसमें क्या फर्क पड़ता है। देखा राम नयन के बोले, तो राम ने तिरछी निगाह से देखा, इशारा किया कि चुप हो जाओ, है ना। तो छुअत टूट रघुपति ही न दोसु। अब लक्ष्मण फिर बोले, उन्होंने राम ने तिरछी निगाहों से देखा, नयन के भोरे, नयन के भोरे मतलब नयनों के किनारे से देखा लक्ष्मण को कि चुप हो जाओ अब, लेकिन लक्ष्मण माने नहीं और फिर बोले छुअत टूट रघुपति ही न दोष। उन्होंने बोला छूने से तो टूट गया, रघुपति का कोई दोष नहीं, राम भैया का कोई दोष नहीं, उन्होंने तो बस छुआ था और टूट गया, है ना। जैसे छोटे बच्चों को बोले कैसे टूटा, मम्मी मैंने कुछ नहीं किया था, खाली छुआ ही तो था। तो लक्ष्मण ने बिल्कुल उसी अंदाज में बोला, मुनि बिनु काज करिए कत रोसु, हे मुनिवर आप तो बिना काम के रोष कर रहे हैं, रोष मतलब गुस्सा कर रहे हैं, बिन काज बिना काम के करिए कत क्यों कर रहे हैं, रोषु मतलब रोष, क्यों बेमतलब में गुस्सा कर रहे हैं, केवल छुआ भर था और ये तो टूट गया, तो आप बिना मतलब में गुस्सा कर रहे हैं। बोले चितय परसु की ओरा, अब उन्होंने चितय मतलब देखा, परसु मतलब परशे की ओर देखा, गुस्से से ऐसे परशे की ओर देखा। रे सट सुनो स्वभाव न मोरा, अब मैंने परशा उठा लिया और परशे की तरफ देखे, तूने ये मेरा परशा नहीं देखा, तूने मेरे अभी स्वभाव के बारे में पता नहीं है। रे सठ, सठ मतलब दुष्ट, सुनो सुनो सुनो, स्वभाव मेरे स्वभाव के बारे में सुनो, तुम्हें मेरे स्वभाव के बारे में अभी नहीं पता है। उन्होंने अपने फरशे की तरफ देखते हुए बोला, बालक बोली बदहु नहीं तोहे, बालक बोली, बोल मतलब समझते हुए, बालक सोच करके, वधऊ अब तक तेरा वध नहीं किया मैंने, वरना अब तक कब का ही फरसा चलाता और तेरा वध हो जाता, तो बालक समझ के मैंने तुझे छोड़ दिया है।
केवल मुनि जन जान ही मोहे, तुम केवल मुझे जड़ मुनि समझ रहे हो, निरा मुनि समझ रहे हो। मुनि मतलब जो मुनि कैसे होते हैं, विनम्र होते हैं, सदयावान होते हैं, क्षमा कर देते हैं। तो तुम मुझे केवल निरा मुनि समझ रहे हो, मैं निरा मुनि नहीं हूँ, मैं बहुत क्रोधी स्वभाव का हूँ, तुम्हें मेरे स्वभाव के बारे में नहीं पता। तुम्हें तो मैंने अब तक इसलिए छोड़ा है कि मैं सोच रहा था छोटा बच्चा है तो बच्चा समझ के छोड़ दिया। केवल मुनि जड़ जान ही मोही, बाल ब्रह्मचारी अति कोही। मैं कौन हूँ, अपनी परिचय देने लगे, मैं तो बाल ब्रह्मचारी हूँ। ब्रह्मचारी जिसने विवाह ना किया हो। ब्रह्मचर्य एक तरीके का प्रण होता है, एक प्रतिज्ञा होती है। लोग जो थे पहले के लोग ब्रह्मचर्य की प्रतिज्ञा लिया करते थे। प्रतिज्ञा मतलब पहले से मान लेते थे, उठा लेते थे कि हम शादी विवाह नहीं करेंगे, और ये एक बहुत बड़ा त्याग हुआ करता था। तो परशुराम जी ने प्रण लिया हुआ था कि वो आजीवन ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे, वो विवाहित नहीं होंगे। बोले मैं ब्रह्मचारी हूँ, बाल ब्रह्मचारी, मैं बचपन से ब्रह्मचारी हूँ, बाल ब्रह्मचारी अति कोही अति क्रोधी, मैं बाल ब्रह्मचारी और अति क्रोधी हूँ। विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही, और विश्व विदित सारे जग को पता है, क्षत्रिय कुल द्रोही और क्षत्रिय कुल का द्रोही हूँ। द्रोही मतलब उनका शत्रु हूँ मैं, उसका नाश करने वाला। इन्होंने पूरे क्षत्रिय कुल का नाश कर दिया था परशुराम ने। क्यों? क्योंकि सहस्रबाहु ने इनके कुल, इनके पिताजी को मारा था। भुज बल भूमि भूप बिन कीनी, भुज बल अपनी भुजाओं के बल से, अपने भुजाओं के बल से भूमि जमीन को, भूप मतलब राजा, बिन कीनी मैंने पृथ्वी को राजाओं से विहीन कर दिया था। मतलब इन्होंने सारे क्षत्रिय राजाओं को मार डाला था। तो ये कह रहे हैं मैंने इस भूमि को कितनी ही बार राजाओं से विहीन कर दिया, मतलब मैं इतना बलशाली हूँ, मेरी भुजाओं में इतनी ताकत है। विपुल बाल विपुल बार मही देवन दीनी, और क्षत्रियों को मार करके उनकी सारी सारी जमीन जो है महिदेवन, महिदेव मतलब ब्राह्मणों को दान में दे दी। पहले बच्चों जो राजा महाराजा होते थे वो क्षत्रिय हुआ करते थे, तो उनके पास सारी जाय जम जायदाद जमीन जो उनका गांव महल होते थे वो इन्होंने राजाओं को मार डाला और वो सारा उठा करके किसको दान कर दिया, ब्राह्मणों को। और एक बार नहीं, कितनी ही बार, गुस्से इतने क्रोधी थे, उसके पिता को जो उन, उसने आघात पहुंचाया उससे उन्होंने क्षत्रिय, उनके मन में ठान लिया था कि क्षत्रियों को तो मैं रहने ही नहीं दूंगा, और सारे क्षत्रियों को मार डाला था। और एक बार नहीं कितनी बार मार मार करके उनकी जमीन जो थी वो ब्राह्मणों को दान कर दी थी। सहस बाहु भुज छेदन हारा, मैंने सहस बाहु को भुजाओं से छेदन हारा मतलब छेद करके खत्म कर दिया था, काटने वाला। सहस्त्र बाहु, सहस बाहु को सहस बाहु कहा जाता था कि उसको वरदान प्राप्त था कि उसकी बाहें जो है वो हजार बार उसके बाजू निकल आएंगे, जितनी बार उसके बाल का हाथ काट दिए जाएंगे उतने बार उसके हाथ आ जाएंगे। तो उसका नाम सहस्त्र बाहु था। तो मैंने ऐसे सहस्त्र बाहु को जिसके कि हजार बार हाथ निकल आते तो उसको भुजविहीन कर दिया था, भुजा के विहीन यानी उसको उसके हाथ ही काट डाले थे मैंने। तो मैं तो इतना क्रोधी हूँ। सहस बाहु भुज छेद निहारा, परसु बिलोक महीप कुमार। मेरा परसा देखो, परसु बिलोक मतलब देखना, महीप कुमार, महीप मतलब राजा, कुमार मतलब बेटा। हे राजा के बेटे, मेरे इस परसे को देखो, इस परसे से मैंने कितनी बार क्षत्रियों से जमीन विहीन कर दी और राजाओं से विहीन करके इसको कितनी बार पंडितों को, ब्राह्मणों को दान कर चुका हूँ और मैं सहस्र बाहु को उसके भुजा से विहीन कर चुका हूँ, उसके हाथ काट दिए थे मैंने। तुम क्या जानो अभी मुझे, तुम मेरे क्रोध को नहीं समझते। उसके बाद एक दोहा आता है बच्चों, चौपाई चार पदों की दोहा जिसमें दो पद होते हैं और मात्राएं तेरह ग्यारह तेरह ग्यारह मात्रा होती है। मात पितहि जन सोच बस करसि महीस किशोर, गर्भन के अर्भक दलन परस मोर अति घोर। अब वो कह रहे हैं मात पितहि जन सोच बस, माता को पिता को जनी मतलब लोगों को, सोच बस यानी सोच के वश में कर रहे हो तुम। करसी महीस किशोर, हे राजा के बेटे, तुम अपने माँ बाप को और इन सारे लोगों को सोच के वश में, सब लोग चिंतित थे, भगवान अब क्या होगा, इस लड़के का तो हो गया कल्याण, अब तो परशुराम इसको मार डालेंगे, सबको चिंता सता रही थी। तो उन्होंने बोला इन सबको चिंता हो गई है तुम्हारी, और तुम हे राजा को राजकुमार, तुम इतना धृष्टता इतनी ढीठता कर रहे हो, इतने व्यंग बाण बोल रहे हो, तुम्हें डर नहीं लग रहा? ये सारे लोग अभी सोच के वश में हो गए हैं। गर्भन के अर्भक दलन परस मोर अति घोर, मेरा ये फरसा तुमने देखा नहीं है। गर्भन के अर्भक दलन, गर्भ गर्भ में, माता के गर्भ में पल रहे बच्चा, अर्भक दलन, उसका भी दलन मतलब उसको भी काट के मार के आता है मेरा ये फरसा अति घोर। <laughs> मतलब ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने किसी के माँ के गर्भ में पलने वाले शिशु को फरसा चलाया, वो फरसा गया घूम करके और बच्चे को मार करके और इनके पास वापस आया। जैसे बूमरैंग होता है ना, मारो और जाता है, काट पीट के वापस आ जाता है। तो परशुराम जी का फरसा जो था वो ऐसा था, मतलब इनके फरसे में इतनी ताकत थी कि गर्भ में पल रहे, माँ के गर्भ में पल रहे शिशु का भी ये वध कर देते थे। तो ये अपने बड़ाई करके बता रहे, तुम्हें पता नहीं है मेरे फरसे के बारे में, है ना, और तुम्हारे माता पिता को और लोगों को सबको सोच में आ जाना पड़ेगा, तुम इतने गलत बात कर रहे हो, तुम्हें मालूम नहीं है मेरा ये फरसा गर्भ में पल रहे शिशु का भी वध कर देता है। फिर देखिए अगला, बिहसी लखन बोले मृद बानी, बिहसी फिर हंसे लक्ष्मण, बोले मृदु बानी, और फिर थोड़ा मुलायम होकर के बोले प्यार से, अहो मुनीस महाभट मानी, बोले ओ हो मुनिवर आप तो बड़े महान हैं। तो <laughs> बच्चों जब हम व्यंग करते तो एक ही बात को अगर बोले आप कितने महान हैं तो लगता है हाँ सचमुच महान, हम कहे ओ हो आप तो बड़े महान हैं, है ना। तो बोलने का ढंग क्या है, ये व्यंग है। यहाँ पर व्यंजना शैली है। व्यंजना शैली हमने पहले बात करी, व्यंजना शैली मतलब कहाँ कुछ और जाए और उसका अर्थ कुछ और निकले, उसको व्यंजन शैली कहते हैं। तो यहाँ बोले ओ हो हो महावार महाराज मुनिवर आप तो महाभट मानी, आप तो बड़े महान हैं, बड़े योद्धा हैं। पुनि पुनि मोहि दिखाओ कुठारू, बार बार मुझे अपना कुठार दिखा रहे हैं। अब इन्होंने उनके फरसे को क्या कहा, कुठार, कुठार मतलब कुल्हाड़ी। तो <laughs> लक्ष्मण जो थे वो बात नहीं मान रहे थे, बाज नहीं आ रहे थे, शैतानी पे शैतानी, ढीठता पे ढीठता कर रहे थे। उनके इतने महान फरसे को, जो फरसे में इतनी ताकत थी, उसको उन्होंने क्या कह दिया, कुठारी, कुल्हाड़ी। बोला अच्छा बार बार मुझे अपना कुठारू दिखा रहे हैं, चाहत उड़ावन फूंक पहारू, लगता है फूंक मार करके आप पहाड़ को उड़ाना चाहते हैं। मतलब अपने आप को क्या कहा, पहाड़, और उनके फरसे को क्या कहा, फूंक। यानी मतलब लगता है जैसे आपको लगता है कि आप फूंक मार के पहाड़ उड़ा देंगे, आप हमें ऐसे डराएंगे और हम डर जाएंगे। हम क्या वो है कि आपने हमें फूकेंगे और हम उड़ जाएंगे। यहाँ कुमड़ बतिया को नाही, जे तर्जन देखी मर जाही, है ना। उन्होंने बोला यहाँ पर कोई कुम्हड़ बतिया नहीं है। कुम्हड़ बतिया कद्दू होता है, कद्दू का फल, उसका जो छोटी छोटी कोमल सी बत्तियां होती हैं, जो उसका छोटा कद्दू जब नया उगता है तो वो बहुत मुलायम सा छोटा होता है, उसको बहुत संभालना पड़ता है। अगर उस समय उसको संभाल लो तो वो बड़ा हो पाता है। आपको क्या लग रहा है कि हम कुम्हड़ बत्तियां हैं? कुम्हड़ बत्तियां, कुम्हड़ा, कुम्हड़ा कहते हैं कद्दू। कद्दू की बेल होती हो, अगर आपने देखी हो तो बेल को छतों पर फैला दिया जाता है, क्योंकि कद्दू का फल बहुत भारी होता है, बड़ा होता है, लेकिन जो उसका जब छोटा सा निकलता है तो बहुत मुलायम रोए रोए उसके ऊपर होते हैं, उसको बहुत संभालना पड़ता है। अगर उसको सपोर्ट नहीं मिले तो वो टूट जाता है। तो बोला आपको हमने कुमड़ बतिया समझ लिया है क्या? बतिया मतलब छोटा, तो कद्दू छोटा वाला कद्दू समझ ले कि तर्जनी दिखाते ही खराब हो जाएगा। आपने देखा होगा बच्चों, जब फूल निकलता तो ऐसे कहते बच्चों कहते हैं उंगली मत दिखाओ, उंगली दिखाओगे तो फूल मुरझा जाएगा। तो आपने क्या हमको वो समझ लिया है कि हम उंगली दिखाएंगे और हम मुरझा जाएंगे, कुमड़ बतिया की तरह आप फूंक मारेंगे और हम उड़ जाएंगे। हम पहाड़ हैं, पहाड़ है ना। देख कुठारू सरासन बाना, मैं कुछ कहा सहत अभिमाना। कुठारू मतलब वही परसा, उनके परसे को फिर कुल्हाड़ी का। आपका ये कुठारू देख करके सरासर बाना, बाना मतलब ये जो बाण, धनुष बाण आपने धारण कर रखा है, मैं कुछ कहा सहित अभिमाना। वो कहते हैं कि मैंने तो आपको, मैंने समझा आप कोई क्षत्रिय हैं, है ना, आप बड़े योद्धा हैं, तो आप, मैंने सोचा कि आप तो बहुत बड़े योद्धा और क्षत्रिय हैं, तो लेकिन आपके, क्योंकि मैंने आपके हाथ में ये कुठार यानी कुल्हाड़ा, सरासर मतलब धनुष, बाना मतलब बाण देखे तो मुझे लगा आप क्षत्रिय हैं, लेकिन फिर आपके हाथ गले में पड़ा जनेऊ देखा तो मुझे लगा ओहो आप तो ब्राह्मण हैं, तो इसी अभिमान से मैंने आपको जो कुछ कहा वो मैं समझा आप क्षत्रिय होंगे, पर अच्छा अच्छा आप क्षत्रिय नहीं, आप तो ब्राह्मण हैं, लेकिन ब्राह्मण होकर के भी आप इतना क्रोध कर रहे हैं और आप हमें समझ क्या रहे हैं। मतलब परशुराम ने आके बोला था ना, जो सभा में जिसने ये किया वो बाहर निकल आए, नहीं तो मैं सारी सभा को जला दूंगा, तो उन्होंने तर्जनी दिखाई थी। तो बोला आपकी तर्जनी से हम डर जाएंगे, हम मर जाएंगे। जो कुछ कहो सहो रिस रोकी, मैंने तो जो कुछ भी कहा गुस्से को रोक कर कहा, क्योंकि हमारे कुल की रीति है कि ना तो हम क्षत्रिय पर गुस्सा करते हैं और ना ब्राह्मण पे गुस्सा करते हैं। लक्ष्मण जो है वो बदमाशी, मतलब वो क्या कहना चाहते हैं कि आप ना तो क्षत्रिय हैं ना आप ब्राह्मण हैं। अगर क्षत्रिय होते तो अपना बखान नहीं करते, अगर आप ब्राह्मण होते तो आप इतना क्रोध नहीं करते। तो वो कह रहे हैं तो कुछ कहा सहित अभिमाना, भृग सुत, भृग मतलब भृगवंशी, सुत मतलब बेटे, राजा भृग के पुत्र यानी परशुराम, समझ जनेऊ बिलोकी, लेकिन आपका वो बिलोकी देखकर, जनेऊ देख करके हम समझे अच्छा आप ब्राह्मण हैं। जो कुछ कहा सहो रिस रोकी, तो मैंने जो कुछ भी कहा गुस्से को रोक करके कहा है। सुर मही सुर अरि हर जन अरुगाई, हमरे कुल इन पर न सुराई। अभी लक्ष्मण कहते हैं महाराज आपको पता नहीं है हमारे कुल की परंपरा है। क्या परंपरा है? सुर मही सुर हरिजन अरुगाई। सुर मतलब देवता, महिसुर मतलब ब्राह्मण, सुर मतलब देवता, महिसुर मतलब ब्राह्मण, हरिजन मतलब निम्न जाति के लोग, और गाय, और गाय के ऊपर हम कभी भी आघात नहीं करते, हम उनको मारते नहीं हैं। हमरे कुल इन पर न सुराई, हम इनके ऊपर अपनी विद्वता, अपनी योग्यता नहीं दिखाते, इनके ऊपर हम अपनी कभी वीरता नहीं दिखाते। मतलब रघुवंशी थे, सूर्यवंशी थे वो, तो सूर्य सूर्यवंश में कहा जाता है कि अगर कोई देवता हो उसके उससे अपनी वीरता मत दिखाओ, ब्राह्मण से अपनी वीरता मत दिखाओ, कोई निम्न जाति का है तो उससे वीरता क्या दिखाना, वो तो वैसे ही कमजोर है। और गाय, गाय की पूजा करो, हम गाय को अपनी देवता स्वरूप, इसको माँ स्वरूप मानते हैं। तो हमारे कुल की परंपरा क्या है, ये पंक्ति Important है बच्चों। सुर महिसुर हरिजन अरु गाई, सुर मतलब देवता, महिसुर मतलब ब्राह्मण, हरिजन मतलब निम्न जाति, अरु मतलब और, गाय मतलब गाय। तो इन चारों पर हमरे कुल इन पर न सुराई, हम इनके ऊपर अपनी विद्वता नहीं दिखाते। बंधे पाप अप कीरत हारे, मारता हूँ पाप पर ये तुम्हारे। बोले बंधे पाप, अगर हम इनका वध कर दें तो पाप लगता है। अपकीरत हारे, और अगर इनसे हम हार जाएं तो अपकीर्त होती है। अपकीर्त मतलब हमारा जो प्रसिद्धि है वो नीचे चली जाती है, अपयश मिलता है। मतलब अगर हम देवता से, ब्राह्मण से, हरिजन से और गाय से अगर हम इनका वध कर दे तो हमारे ऊपर पाप लगता है, तो हम इनका वध नहीं करते। और इनसे हम हार जाएं वो भी हमारे कुल की परंपरा नहीं है, क्योंकि इनसे हारने से जो है वो हमारी अपकीर्ति होती है, हमारा अपयश होता है। मारता हूँ पाप पर ये तुम्हारे, तो हम इनको मारते भी नहीं, हम तुम्हारे पैर पड़ते हैं। मारता हूँ पाप पर ये तुम्हारे, उनको मारने से उचित क्या होता है? मारता हूँ पाप पर ये तुम्हारे, इनके पैरों में गिरना ही उचित होता है। मतलब हम उनसे क्षमा मांग लेते हैं, ना हम उनसे हारते हैं, ना युद्ध करते हैं, ना उनको उनके ऊपर वीरता दिखाते हैं। कोटि कुलिस सम बचन तुम्हारा, व्यर्थ धरहु धनु बाण कुठारा। अब तो परशुराम बिल्कुल आपे से बाहर। मतलब लक्ष्मण ने कहा हम आपके पैर पड़ते हैं क्योंकि आप तो ब्राह्मण हैं, तो हम ब्राह्मणों से अपनी वीरता नहीं दिखाते और हार हम आपसे सकते नहीं, इसलिए हम आपके पैर पड़ते हैं, हम माफी मांग लेते हैं। तो कठोर, कोटि मतलब करोड़, कुलिस मतलब कठोर, सम वचन, करोड़ों कठोर सम वचन तुम्हारे मैंने सुने, व्यर्थ धरहु धनु बाण कठारा। आपने व्यर्थ में ये धनुष बाण धारण कर रखा है। कोटि कुलिस सम वचन तुम्हारा, तुम्हारे वचन तो, आपके वचन तो महाराज कोटि कुलिस करोड़ों कठोर कुठार के समान है, ये आपने क्यों धनुष बाण और कुठार को धारण कर रखा है? मतलब आप जो बोल रहे हैं वही इतना कठोर है कि आपको धनुष बाण और कुठार फरसे की कोई जरूरत नहीं है। ये कौन कह रहा है? लक्ष्मण कह रहे हैं परशुराम को। का दोहा देखिए, जो बिलो की अनुचित कहूँ क्षमऊ महामुनि धीर, सुनि सरोष भृगुवंश मनि बोले गिरा गंभीर। अभी यहाँ पर क्या हुआ कि धनुष बाण और कुठार को देखकर अगर मैंने कुछ अलग गलत कह दिया, अनुचित कह दिया हो, तो हे मुनिवर हमें क्षमा कर दीजिए। लक्ष्मण के ये व्यंग वचन सुनकर भृगुवंशी परशुराम क्रोध में आकर गंभीर स्वर में बोलने लगे। क्या बोले? अब ये सब बातें कहने के बाद उन्होंने फिर क्या, जो बिलो की अनुचित कहूं, अगर मैंने आपके इन सबको कुठार को धनुष बाण को देख के अगर कुछ अनुचित कह दिया हो तो हमें क्षमा करें। ये लक्ष्मण ने कहा। इस क्षमा में भी व्यंग था कि मतलब ना तो आप योद्धा लग रहे हैं और ना आप ब्राह्मण लग रहे हैं, तो आप हमें माफ कर दीजिए। जो बिलो की अनुचित कहूं, अगर मैंने कुछ अनुचित कहा हो तो हमें क्षमा कर दें। सुनि सरोष, अगर ये इतना सुन के ही सरोष गुस्से के साथ भृगुवंश मणि, भृगुवंश के मणि, मणि मतलब नग्न है, नग है, जो भृगुवंश के जो तारे हैं, मणि है, भृगुवंश मणि यानी कौन, परशुराम, बोले गिरा गंभीर। अब वो गंभीर होकर के एकदम गुस्से के मारे वो बोले। अब इसके आगे की बात परशुराम कहते हैं। आगे की पंक्तियां देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट चौपाई। कौशिक सुनहु मंद यहु बालक, कुटिल काल बस निज कुल घालक, भानुवंश राकेश कलंकु, निपट निरंकुश अबुध असंकु। काल कवल कोई है छिन माही, कहो पुकार खोर मोहि नाही। तुम हट कहु जो चहो उबारा, कही प्रताप बल रोष हमारा। अभी यहाँ पर परशुराम जी जो हैं वो जब उनके व्यंग से, परशुराम जी जब उनके व्यंग से लक्ष्मण के बहुत क्रोधित हो गए तो उन्होंने विश्वामित्र से कहा। विश्वामित्र से क्या कहा? कौशिक, कौशिक किसका नाम है? विश्वामित्र का दूसरा नाम। ये आपको याद रखना होगा बच्चों कि विश्वामित्र का दूसरा नाम था कौशिक। परशुराम जी के कितने नाम थे वो याद रखने होंगे और विश्वामित्र के नाम कितने थे वो याद रखने होंगे। आपसे पूछा जा सकता है, पैराग्राफ देकर के भी पूछा जा सकता है। तो अभी वो विश्वामित्र से बोले, कौशिक, हे कौशिक, सुनहु मंद यह बालक। ये जो बालक है ये बहुत मंदबुद्धि है। मंदबुद्धि मतलब इसकी बुद्धि खराब हो चुकी है, ये मंदबुद्धि बालक है। कुटिल काल बस, और ये कुटिल है, कुटिल मतलब दुष्ट है और काल के वश में हो गया है। कुटिल दुष्ट है, काल के वश में हो गया है। निज कुल घालक, और ये अपने निज मतलब अपना, कुल मतलब अपने वंश का, घालक मतलब घात करने वाला है। ये अपने ही कुल का सत्यानाश करने वाला है, क्योंकि वो इतनी बुरी बातें कर रहा है और मैं, मुझे गुस्सा आ गया तो मैं इसको मार दूंगा, मैं इसको छोड़ूंगा नहीं, तो इसके कुल का नाश हो जाएगा। तो ये अपने ही कुल का नाश करने वाला है। भानुवंश राकेश कलंकु, भानु मतलब सूरज, वंश मतलब सूर्यवंशी, भानुवंशी सूर्यवंशी कुल का ये राकेश कलंकु, ये वो चंद्रमा है जो कि कलंकित है।
चंद्रमा में दाग है, आपको पता है, चंद्रमा पर कलंक होता है। तो ये अपने सूर्यवंश का, जिसके कि सूर्य पूरा, जिसका सूर्य प्रसिद्ध है, सूर्यवंशी राज प्रसिद्ध है, उसका ये राकेश कलंकु, ये ऐसा चंद्रमा है जो कि जिसके ऊपर कलंक लग जाएगा। किस बात का कलंक लगेगा? कि अपने ही कुल का नाश कर बैठा। सूर्यवंशी राजा का बेटा जो था वो उसने ही अपने कुल को खत्म कर दिया। निपट निरंकुश अबुध अशंकु, निपट मतलब निरा, बहुत ज्यादा, निरंकुश जिसके ऊपर कोई अंकुश ना हो, इसके ऊपर कोई नियंत्रण नहीं, बिल्कुल बिना अंकुश के है। अबोध असंकु, अबुध मतलब अबोध मतलब बेवकूफ, मूर्ख, अशंकु मतलब जिसको कोई डर ना हो, ना समझ, अशंकु मतलब निर्भीक, जिसको कि बिल्कुल शंका ना हो, कोई डर ही ना हो। अबुध मतलब अबोध हो, जिसको कि कोई समझ ना हो, ना समझ। कैसा है ये? निरा निरंकुश है, बिल्कुल नियंत्रणहीन है, इसको ना समझ है ये, और ये निशंकु है, अशंकु है। अशंकु मतलब कि इसको बिल्कुल किसी बात का डर नहीं है। काल कवल होई है छिन माही, काल मतलब मृत्यु, कवल मतलब कौर, जैसे हम रोटी का टुकड़ा तोड़ते हैं और कौर खाते हैं, तो वो कौर अभी मृत्यु का ये कौर बन जाएगा, कवल बन जाएगा। काल कवल होई है छिन माही, छिन मतलब एक क्षण में, क्षण में, एक क्षण में, एक क्षण में ये अभी काल का कौर बन जाएगा, यानी मृत्यु इसको क्षण भर में निगल लेगी। मृत्यु कहाँ से आएगी? परशुराम जी का फरसा चलेगा और वो मृत्यु हो जाएगी और वो मृत्यु के मुंह में समा जाएंगे। तो वो कह रहे हैं काल कवल हुई है छिन माही, कहो पुकार खोरी मोहि नाही। और बाद में मुझे पुकार करके खोरी मतलब बुरा मत कहना, बाद में मुझे दोष मत देना, मैं तुमको पहले ही समझा रहा हूँ कि ये लड़का मान नहीं रहा है और ये मंद बुद्धि, इसके पास बुद्धि नहीं है, बहुत कुटिल है, ये सूर्यवंशी होकर के अपने चंद, कलंकित चंद्रमा के रूप में काम कर रहा है, अपने ही कुल को कलंक कर रहा है, उस कुल का नाश कर रहा है, इसका बिल्कुल नियंत्रण नहीं है, ये बहुत नासमझ है, ये बिल्कुल निर्भीक है और अभी ये क्षण भर में, दो मिनट में मृत्यु के मुंह में समा जाएगा। तुम हट कहो जो चाहो उबारा, तुम हट कहो, तुम अगर चाहते हो, हट कहो मतलब हटाकर, रोक कर, तुम अगर रोकना चाहते हो, रोक करके इसको उबारना चाहते हो तो इसको रोक लो। अगर तुम इसको मृत्यु से उबारना चाहते हो, बचाना चाहते हो तो इसको रोक लो। तुम हट कहो जो चाहो उबारा, कही प्रताप बल रोष हमारा। तो इसको कहो, कहो, बताओ प्रताप, मेरा यश और मेरा प्रताप बताओ, मेरा बल बताओ, मेरा रोष बताओ, मेरा गुस्सा बताओ, मेरा बल और मेरे गुस्सा और मेरा प्रताप, इसको बताओ, इसको समझाओ कि चुप हो जाए, नहीं तो मैं अभी इसको मृत्यु के घाट उतार दूंगा। किसने कहा? परशुराम जी ने कहा। किससे कहा? कौशिक यानी विश्वामित्र से कहा। लखन कहो मुनि सुजस तुम्हारा, तुम ही अछत कह बरने पारा। अब लक्ष्मण फिर चुप नहीं रहे, फिर बोले, लक्ष्मण बोले, लखन कहो मुनि मुनि सुजस तुम्हारा। वो कह रहे अरे मुनिवर आप अपना सुयश अपने आप ही बोलिए। सुजस मतलब सुयश, अपने यश की बातें खुद ही करिए। अभी तक तो आप अपने बारे में अपनी बड़ाई कर रहे थे, तो थोड़ा और बोल लीजिए। तुम ही अछत कह बरने पारा, तुमसे अच्छा और कौन बता सकता है, आपसे अच्छा आपके बारे में कौन बता सकता है, तो बताइए। अपने मुंह तुम अपनी करनी, अपने मुंह बड़ाई कर रहे हो, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बन रहे हैं आप, तो अपने आप ही अपनी बातें कह रहे हैं, कहिए। बार अनेक भांति बहु बरनी, बार अनेक अनेक बार, भांति मतलब कई तरीके से, बहु मतलब बहुत, बरनी मतलब वर्णन कर रहे हैं। आप अपनी ही बातों को बहुत तरीके से बहुत बार तो वर्णन कर चुके, अभी कुछ रह गया हो तो और बता दीजिए, और आपसे अच्छा आपके बारे में कौन बता सकता है। परशुराम ने विश्वामित्र से कहा कि इसको समझाओ, मेरे बल प्रताप के बारे में बताओ, तो ये चुप कराओ। तो लक्ष्मण को बोले अच्छा अभी और कुछ बाकी है, आप अपने आप ही बताइए, उनसे क्या कह रहे हैं, आप ज्यादा अच्छा बता सकते हैं। नहीं संतोष तब पुनि कछ कहू, बोले अभी भी आपको संतोष ना आया हो, लक्ष्मण ने बोला कि अभी भी संतोष ना आया हो तो पुनि कुछ, पुनि मतलब दोबारा कुछ कहिए, फिर कहिए अपने बारे में। जन रिस रोक दसहु दुख सहु, जन रिस जान करके, रिस मतलब गुस्सा करके रोक रहे हैं, आप अपने आप को कंट्रोल कर रहे हैं, अपने आप को नियंत्रण में कर रहे हैं। दुसह दुख सहु, आप इतना मुश्किल दुख क्यों सह रहे हैं, आप अपने बारे में रोक बता नहीं रहे, इसका दुख क्यों सह रहे हैं, अरे बोलिए और बोलिए, आप और बोलिए। वीर व्रती तुम धीर अशोभा, गारी देत न पावहु शोभा। बोले आप तो महाराज वीरवती हैं, वीरवती मतलब बहुत महान वीर हैं। क्या बोले लक्ष्मण कि आप तो इतने महान, इतने वीर हैं, वीर व्रत व्रत धारण किया आपने, तुम छी धीर अशोभा, इतने धैर्यवान है, जबकि सब उल्टा है ना, तो वो धैर्यवान थे, वो धैर्यवान बिल्कुल नहीं थे, तो उनको कह रहे हैं आप तो इतने धीर हैं, अशोभा मतलब आप तो क्षमा करने वाले हैं, तो आपको तो धैर्य है, आप क्षमा करने वाले, इतने वीर हैं। गारी देत न पावहु शोभा, आप गारी देते हुए अच्छे नहीं लगते, तो आप ये क्यों बोल रहे हैं, अरे आपने और बखान करिए। अभी लक्ष्मण जो है वो बाज नहीं आ रहे हैं, बराबर कुछ ना कुछ व्यंग कर रहे हैं। आगे का दोहा देखिए, दो पंक्तियां। सूर समर करनी करही कहीं न जनावहु आप, विद्यमान रन पाए रे पुकायर कथई प्रताप। अभी लक्ष्मण बोलते हैं सूर समर, सूर मतलब शूरवीर, जो शूरवीर होते हैं, समर मतलब युद्ध में, समर मतलब युद्ध भूमि, जो वीर होते हैं वो युद्ध भूमि में करनी करही, करनी करते हैं, काम करके दिखाते हैं, कहीं न जनावही आप, कह कर करके बताते नहीं हैं। जो योद्धा होते हैं वो युद्ध में अपना शौर्य, अपना प्रताप दिखाते हैं, अपनी वीरता दिखाते हैं, अपने मुंह से कह कह करके नहीं बताते।
विद्यमान रन पाए रिपु कायर कथई प्रताप। विद्यमान, विद्यमान मतलब जो विद्यमान है। युद्ध में अगर कोई आपका शत्रु सामने होता है, रण पाए, रण मतलब युद्ध में, विद्यमान मतलब प्रकट हो, अगर उसके सामने कोई प्रत्यक्ष रूप से कोई योद्धा आ जाए तो रिपु कायर खतही प्रताप, वो जो रिपु होते हैं, जो कायर होते हैं, वो अपने प्रताप की बखान करते हैं कि किसी को सामने वाले को डर, वीरता तो है नहीं, डर के मारे उसको डराने के लिए मैं इतना बहादुर हूँ, मैं तुम्हारा वध कर दूंगा, मैं तुम्हारा ये, ये कोई बताता है? अगर आप वाकई वीर हो तो उठाओ धनुष बाण, अपने तलवार उठाओ और वध कर दो। तो वध ये सब बताता कौन है? जो कायर होता है, जो डरता है। तो लक्ष्मण यहाँ पर उनको मतलब अप्रत्यक्ष रूप से क्या कह रहे हैं कि आप कायर हैं, आप ये क्यों बता रहे हैं? अरे करना है तो करके दिखाइए। तो वो कह रहे हैं सूर समर करनी करें कहीं न जनावहु आप। शूरवीर जो होते हैं युद्ध भूमि में करनी करके दिखाते हैं, बताते नहीं हैं। विद्यमान रण पाई रिपु, विद्यमान यानी पा करके योद्धा को, रिपु मतलब रण में पा करके, युद्ध में पायर कह पाकर, कायर कतई प्रताप, कायर जो है वही अपने प्रताप को कथा को बखान करते। नेक्स्ट पंक्तियां देखिए बच्चों, चौपाई। तुम तो काल हाक जन लावा, बार बार मोहि लो लागी बुलावा। अभी लक्ष्मण फिर बोले, तुम, आपको तो ऐसा लग रहा है कि बार बार काल को हाँक के बुला रहे हैं, आ जाओ आ जाओ आओ आओ आओ। काल मतलब मृत्यु को, मेरे लिए मृत्यु को आप बार बार बुला रहे हैं, हाँक के बुला रहे हैं, बार बार मोहि लागी बुलावा। सुनत लखन के बचन कठोरा, अभी लखन के कठोर वचन सुन करके परसु सुधार धरिट कर घोरा, धरे कर घोरा। अभी परशुराम जी ने अपने फरसे को सुधार करके, मतलब बिल्कुल तैयार करके, घनघोर मतलब भयंकर फरसे को उठा लिया। अब जन दे दो दे दोष मोहि लोगु, कटुवादी बालक बध जोगु। अब बोले अब अगर किसी ने मुझे कोई दोष दिया, अब जन, अब अगर किसी ने देई, कोई देता है दोष मतलब दोष, मोहि लोगु, तुम लोगों में से कोई मुझे दोष देता है, ये कटुवादी बालक है, कटुवादी बहुत कड़वा बोलने वाला बच्चा है, वध जोगु ये वध करने के योग्य है। तो अब मुझे दोष मत देना, तुम लोग जो बैठे हो अगर मेरे ऊपर दोष लगाते हो तो दोष मत देना। क्यों? क्योंकि ये कटुवादी बालक जो है ये केवल वध करने के योग्य है। बाल बिलो की बहुत मैं बाँचा, बाल बच्चा समझ के, बिलो की मतलब देखकर, बच्चा देख करके बहुत मैं बाँचा, बाँचा मतलब मैंने अपने आप को बहुत रोका। अब यह मरन हार भा साचा, अब यह मरने के योग्य है और ये बात सच है। यह मरण हार मरने के लायक है, भा साचा ये भी बात सत्य है कि अब ये मरने के योग्य है, यानी अब इसकी मृत्यु निश्चित है। कौशिक कहा क्षमई अपराधु। अब जब उनको गुस्से में देखा तो विश्वामित्र जी को भी डर लगा, वो जल्दी से आ गए, हाथ जोड़ करके बोले, कौशिक कहा, कौशिक ने कहा यानी विश्वामित्र ने कहा, क्षमई अपराधु, महाराज इसके अपराधों को क्षमा कर दे। बाल दोष गुण गनहि न साधु, बाल मतलब बच्चे का दोष और गुण, मतलब बुरी बातें और अच्छी बातें। गना ही ना साधु, गिनते नहीं है, उंगलियों पर नहीं गिनते। छोटे बच्चों की गलतियों पर क्या करते हैं, उनको पाप मार डालते हैं क्या कि अच्छा तुमने ये करा तो एक तलवार लगा दी इधर का तो एक गोली मार दी, करते हैं? नहीं, छोटे बच्चों को माफ किया जाता है। बड़े लोगों का काम है कि क्षमा करना, बच्चे तो गलती करते ही हैं। तो उन्होंने उनको समझाया कि बाल दोष गुण गनहि न साधु, जो साधु यानी सज्जन पुरुष होते हैं वो बच्चों के दोष और गुणों को गिनते नहीं हैं। खर कुठार मैं अकुरन को ही, आगे अपराधी गुरुद्रोही। वो कह रहे खर कुठार, मैं अपना कुठार को मैंने खर तैयार करके रखा है, मैं अकुरन को ही हूँ, मैं बिल्कुल करुणा विहीन हूँ, मेरे अंदर कोई करुणा कोई दया नहीं है। मैं अकुरण क्रोधी, मैं अक करुणा के विहीन और कोई मतलब क्रोधी हूँ, और मेरे पास ये भयंकर कुठार है। आगे अपराधी गुरु, और मेरे सामने कौन है, मेरे गुरु का अपराधी है। तो अगर मेरे गुरु का अपराधी सामने खड़ा हुआ है तो अब मेरे मुझसे तुम करुणा की उम्मीद मत करो। उतर देत छाड़ो बिन मारे, केवल कौशिक सील तुम्हारे। बराबर ये उत्तर देता जा रहा है, उत्तर पे उत्तर दे रहा है। छाड़ो बिन मारे, छोड़ो बिन मारे, मैंने अभी तक इसको मारे बिना छोड़ दिया। केवल कौशिक शील तुम्हारे, केवल विश्वामित्र तुम्हारे शील के, यानी तुम्हारी विनय, तुम्हारे नम्रता के कारण, विनम्रता के कारण मैंने इसको छोड़ा हुआ है, वरना अब तक तो मैं कब का इसको मार के ठिकाने लगा देता। और ये बात भी सही थी, परशुराम बहुत वीर थे और बहुत क्रोधी थे। अगर उनको गुस्सा आ गया होता, पहले ही उन्होंने सोचा नहीं होता तो वो कब का मार सकते थे लक्ष्मण को, लेकिन उन्होंने मारा नहीं, इतने दिन देर तक वो उसको सह रहे थे। तो वो बोल रहे हैं कि ये बराबर उत्तर देता जा रहा है, इसको मैंने मारे बिना छोड़ दिया, केवल कौशिक शील तुम्हारे, केवल विश्वामित्र तुम्हारे विनम्रता के कारण छोड़ा है। न तो यही काट कुठार कठोरे, गुरही उरन होते श्रम थोड़े। न तो यही काट, नहीं तो अभी यही काट के रख देता कुठार से, कठोर मतलब इतने भयंकर अपने फरसे से मैं काट के रख देता, और गुरु के उरनी हो जाता, ऋण से मुक्त हो जा, वो ऋण ऋण से मुक्त हो जाता, होता हूँ श्रम थोड़े, बहुत थोड़े सी मेहनत से। क्या करता, जरा सा फरसा ऐसे घुमाता और इसका सर धड़ से अलग, तो मेरे बहुत परिश्रम भी नहीं लगता और मैं अपने गुरु के ऋण से मुक्त हो जाता। तो मैंने सिर्फ तुम्हारी वजह से छोड़ दिया है। आगे का दोहा देखें। गाधि सून कह हृदय हसी, मुनहि हरि हरे सूझ, आय मैं खाण न ऊख मैं अजहु न बूझ अबूझ। बच्चों ये पंक्तियां बहुत महत्वपूर्ण हैं। अभी इसमें यहाँ पर यमक अलंकार है। गाधिसून, गाधिसून यहाँ फिर विश्वामित्र के लिए आया। आपको विश्वामित्र के नामों को याद करना पड़ेगा कि उनको यहाँ गाधिसून कहा गया, तो यानी विश्वामित्र से कहा के लिए कहा गया। मन ही मन वो सोच रहे हैं, कह हृदय, विश्वामित्र अपने मन में सोच रहे हैं, हसी मुनहि हरिहरे सूझ। वो कह रहे हैं अपने मन ही मन सोच करके वो बोल रहे हैं ये मुनिवर जो है वो क्या है, क्या सोच रहे हैं, वो अपने मन में हंसे।
गादी सुन यानी विश्वामित्र कह हृदय हसी मुनई हरि हरे सुन। वो अपने मन में ये कहकर के हंसे कि मुनिवर को सब हरा ही हरा दिख रहा है। हरा हरा दिखना एक कहावत है, अंधे को, सावन के अंधे को हरा ही हरा दिखता है। अगर सावन की ऋतु हो और हमने सावन में हरियाली देखी हो और अगर अचानक सावन के बाद हमारी आंखें खत्म हो जाएं, अंधे हो जाएं, तो हमारी आंखों के समय क्या होगा, हमेशा हरापन नजर आएगा। तो अगर कोई सावन का अंधा होगा, सावन में अंधा होगा, तो उसको सब हरा नजर आता है, आंखें चली जाने के बाद भी सब हरा नजर आएगा। तो यहाँ पर विश्वामित्र को लग रहा है कि जो परशुराम है उनको सब कायर नजर आ रहे हैं, सब कमजोर नजर आ रहे हैं। परशुराम बहुत वीर थे, उनके आगे सब कमजोर पड़ जाते थे, तो उनको सब कमजोर नजर आते हैं। तो यहाँ पर विश्वामित्र मनी मन सोचा, अच्छा मतलब मुनिवर को भी सब कमजोर नजर आ रहे हैं, ये इनको वीरता, इनकी वीरता के बारे में तो मुनिवर को पता ही नहीं है। कहा हृदय हसी मुनि हरि हरे सूझ, मुनिवर को सब हरा ही हरा दिख रहा है। अय मैं खांड न ऊख मैं अजहु न बूझ अबूझ, अजहु न अभी तक ये समझ नहीं पाए, अजहु न बूझ अबूझ अभी तक ये समझ नहीं पाए। क्या नहीं समझ पाए? आए मैं खांड, ये आए मतलब लोहा, लोहे की खांड है, ये दो अर्थ हैं। अयमय खांड यानी लोहे से बनी तलवार, खांड मतलब तलवार, और ना ऊख में, ऊख कहते हैं जो जिससे गन्ना, गन्ना होता है उसको ऊख बोलते हैं। आपने पढ़ा होगा आ से अनार, ऊ से ऊख, तो जो गन्ने की, गन्ने के पेड़ होते हैं उनको हम ऊख कहते हैं। तो ये ऊख से बनी हुई खांड मतलब चीनी, चीनी किससे बनती है? गन्ने से बनती है, गन्ने के रस से। तो गन्ने से बनी हुई चीनी नहीं है, ये लोहे से बनी हुई तलवार है। यहाँ खांड के दो अर्थ हैं, एक खांड मतलब चीनी, एक खांड का मतलब तलवार। जो अयमय बनी है, जो लोहे से बनी वो तलवार, और जो ऊख से बनी, जो गन्ने से बनी वो चीनी। तो यहाँ पर खांड में यमक अलंकार है, ये बहुत Important है, आपसे अलंकार ही पूछा जा सकता है या पंक्ति दे करके आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये मुनिवर को समझ नहीं आ रहा, अभी तक नहीं समझ पाए, अजहु न बूझ अबूझ कि ये लोहे से बनी तलवार है मजबूत, ये गन्ने से बनी हुई चीनी नहीं है कि पिघल जाएंगे। तो इसमें वो उनकी वीरता का वर्णन कर रहे हैं विश्वामित्र। आगे की चौपाइयां देखिए। कहु लखन मुनि सील तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। अभी भी लखन इतने पर भी चुप नहीं हुए, फिर बोले, कहु लखन, लखन ने फिर कहा, मुनि सील तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। अब वो परशुराम को बोले, मुनिवर आपके बारे में तो पूरा संसार जानता है कि आप कितने शीलवान हैं। शीलवान मतलब धैर्य वाले, विनम्रता वाले हैं। और क्या था क्या उल्टे, वो क्रोधी बिल्कुल भी धैर्य नहीं थे, अधीर थे वो। तो वो उनको कह रहे हैं, मुनिवर आपके बारे में कौन नहीं जानता, पूरा संसार जानता है कि आप कितने शीलवान हैं।
माता पिता ही उरन भय नीके, आप अपने माता पिता के ऋण से कितने आसानी से मुक्त हुए, ये भी सबको पता है। अभी कैसे हुए थे, आपको कहानी बताई थी कि पिता की मृत्यु करी थी उसने सहसबाहु ने, तो इन्होंने पूरे क्षत्रियों का नाश कर दिया था और पृथ्वी को तीन बार क्षत्रिय विहीन कर दिया था, और ये करके उन्होंने अपने माता पिता के ऋण से मुक्ति पाई थी। ऐसा उनको लगता था परशुराम जी को कि उन्होंने अपने माता पिता का बदला लिया। तो ये कह रहे हैं सारी दुनिया को पता है कि आप किस तरह से अपने माता पिता के ऋण से मुक्त हुए, और सारे संसार को पता है आप कितने विनयशील हैं। अगर विनयशील होते तो क्या ऐसा करते, सारे क्षत्रियों को मार डाल, मार डालते जिसकी कोई गलती नहीं थी। यानी आप बिल्कुल भी विनयशील नहीं है। तो जनु हमरे ही माथे काड़ा, गुर गुरु ऋण रहा सोच बड़ जी के। गुरु ऋण, अभी एक गुरु का ऋण रह गया है। कौन सा ऋण? एक भाई गुरु का आ, मैंने धनुष टूट गया तो अब वो ऋण आपके ऊपर है। गुरु ऋण रहा सोच बड़ जी के, अब आपके मन में सोच है, आपके मन में परेशानी है कि अभी गुरु का ऋण जो है उससे मैं मुक्त नहीं हो पाया। सोजनु हमरे माथे काढ़ा, हमरे माथे काढ़ा मतलब वो किसके हमारे माथे लगा दिया आपने। गुरु का ऋण जो है जिससे कि आप मुक्त होना चाहते हो उसको किसके सर लगा दिया, हमारे माथे लगा दिया, हमारे ऊपर काढ़ दिया मतलब हमारे ऊपर डाल दिया। दिन चले गए ब्याज बढ़ बढ़ा, और जैसे जैसे समय बीत रहा है आपका ब्याज बढ़ता जा रहा है। गुरु का जो ऋण लिया है आपने, वो जो आपने लोन लिया है, लोन है आपके ऊपर चढ़ा हुआ, उसका ब्याज इंटरेस्ट बढ़ रहा है, यानी जल्दी आपको ऋण से मुक्त होना है। अब आनी व्यवहारी बोली, तुरंत देव मैं थैली खोली। अब आप आइए और एक व्यापारी की तरह मुझे आकर के बताइए कि कितना देना है, मैं अपनी थैली खोल देता हूँ। कोई व्यापारी होता है वो आके कैसी बोली बोलता है, व्यापारिक भाषा में बात करता है कि इतने लाख दो, इतने उसके ऊपर इंटरेस्ट आया, लाओ इतना असल और इंटरेस्ट मिला के इतना हुआ। अब आप आइए और अपना हिसाब बताइए, मैं अपनी थैली खोलता हूँ और आपको इस ऋण से मुक्त कर देता हूँ। अब ये सब बातें छोटे मुंह बड़ी बात थी। लक्ष्मण छोटे थे, इतने बड़े मुनि थे, उनके आगे ऐसी बातें बोलना उनका अपमान था। सुनिकट बचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सभा पुकारा। अब तो परशुराम बिल्कुल मतलब उनकी बर्दाश्त से बाहर हो गया। उन्होंने अपना फिर से कुठार उठाया उसके कठोर वचन सुन के लक्ष्मण के, और जैसे ही इस बार उठाया तो सारी सभा में हाय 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 होने लगी। गया ये बच्चा गया, अब ये गया, अब नहीं बचेगा, सब हाय हाय करने लग गए। भृगुबर परसु देख बहु मोही, विप्र विचारिन बचो नृप दोही। भृगुबर परसु देखा बहु मोही, फिर बोले हे भृगुवर, हे परशुराम, भृगुवर किसको कहा गया, परशुराम का नाम है। हे भृगुवर परसु दिखा बहु मोही, मुझे फरसा दिखा रहे हैं। विप्र विचार बचो नृप दोही, आपको मैंने विप्र मान करके, ब्राह्मण मान करके छोड़ दिया।
राजा के द्रोही, मैंने आपको ब्राह्मण मान के छोड़ दिया है। विप्र विचारी बचो नृप दोही, हे नृपों के दोही, नृप दोही मतलब राजाओं के विद्रोही, राजा से द्रोह करने वाले, मैं तो आपको ब्राह्मण सोच करके बचा रहा था। अभी तक मैंने आपको ब्राह्मण समझ के छोड़ा था। क्यों छोड़ा था? क्योंकि इनके कुल की प्रथा थी कि ब्राह्मण पे हाथ नहीं उठाते। तो बोल रहे मैंने तो आपको इसलिए छोड़ दिया। मिले न कबहू सुभट रन गाड़े, मुझे लगता है आपको युद्ध में कभी सुभट नहीं मिले। सुभट मतलब वीर योद्धा आपको रण में यानी युद्ध में कभी नहीं मिले, आपको सब कायर से ही पाला पड़ा है। द्विज देवता घर ही के बाढ़े, आप अपने हे ब्राह्मण हे देवता, लगता आप अपने घर में ही बड़े खुश खुश रहते हैं। मतलब कहते हैं ना कि अपने बिल में तो चूहा भी शेर होता है, तो आप अपने घर में अपने आप को बहुत वीर समझते हैं, लगता आपका किसी योद्धा से पाला नहीं पड़ा। अनुचित कही सब लोग पुकारे, रघुपति सह नहीं लखन निवारे। अब सब बोलने लगे अनुचित है, अनुचित है, सब लोग पुकारने लगे ये अनुचित है, ये गलत है। तब रघुपति ने उनको टेढ़ी आंख से लखन दिखाने वारे, निवारे मतलब देखा, लखन को टेढ़ी आंख से देखा कि नहीं बिल्कुल नहीं, अब बंद करो, चुप हो जाओ। आगे का आखिरी दोहा देखिए। लखन उतर आहुति सरस, लखन के उत्तर ने आहुति दी। आहुति डालते होंगे ना, यज्ञ होता है तो उसमें हम घी की आहुति देते हैं, बोलते हैं स्वाहा। तो उन्होंने आहुति डाली, आहुति सरस वो शब्द बोले, उत्तर दिए, यानी अग्नि में और घी डालने का काम कर दिया, अग्नि को और प्रज्वलित कर दिया, उनके गुस्से को और बढ़ाया। लखन उतरी आहुति सरस, आहुत के समान है, यानी यहाँ पर उपमा अलंकार है, आहुति के समान उनके उत्तर ने भृगुबर कोप कृसान, भृगुबर को यानी परशुराम जी के गुस्से को और बढ़ा दिया, उनके गुस्से को बहुत अधिक बढ़ा दिया। आग, कृसान मतलब आग, कृसानु मतलब आग, यानी उनके गुस्से की आग को और बढ़ा दिया। बढ़त बढ़त देख जल सम बचन बोले रघुकुल भानु, और उन बढ़त देख ही उस आग को बढ़ते देख करके जल सम, जल के समान वचन, जल के मतलब शीतल वचन बोले रघुकुल भानु। रघुकुल यानी रघु, रघुकुल वंश के भानु मतलब सूरज, रघुकुल वंश के जो सूर्य थे यानी रामचंद्र जी जल के समान शीतल वचन में बोले। तब उन्होंने बहुत शीतल वचनों में उनसे प्रार्थना करी। अब इसके आगे की बात आगे है, रामचरितमानस में है, पर ये इतनी पंक्तियां आपकी यहाँ समाप्त होती हैं। तो बच्चों उम्मीद करती हूँ आपको समझ में भी आया होगा और मजा भी आया होगा, क्योंकि ये पंक्तियाँ और ये संवाद पढ़ करके, संवाद मतलब होता है बातचीत, संवाद लेखन आपके पाठ में नाइन्थ क्लास में था, संवाद लेखन, डायलॉग राइटिंग। तो ये है लक्ष्मण, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, राम लक्ष्मण का परशुराम जी से क्या संवाद हुआ। तो अभी आपको सारी पंक्तियां जितनी हैं इसमें वो समझ में आ गई होंगी। इसमें आपने दो विधा पढ़ी, चौपाइयाँ और दोहा। चौपाइयाँ जो थी वो चार चरण की थी, सोलह सोलह मात्रा की होती हैं। दोहे जो हैं वो दो चरण के होते हैं, तेरह ग्यारह तेरह ग्यारह मात्रा के होते हैं। तो अभी आपको ये जो दो पंक्तियों में लिखा है कपलेट, वो दोहा, और जो कंटिन्यूअस चार चार हिस्सों में दो का पंक्तियां हैं वो चौपाई, आपको पहचानने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आप अपने उत्तर में या अपनी व्याख्या में लिख सकते हैं कि ये प्रस्तुत पंक्तियां चौपाई है या प्रस्तुत पंक्तियां दोहा हैं, और इनका उत्तर आप लिख सकते हैं। इनके ऊपर आधारित जितने भी प्रश्न हैं वो सब आप कर सकते हैं। इनके प्रश्नों के उत्तर देखेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बच्चों इसको रिवाइज करिए, इसको नहीं समझ में आए एक बार में तो दो तीन बार इसको सुनिए, वीडियो को सुनेंगे तो आपको सब याद आ जाएगा। यहाँ पर मैं इस वीडियो में आपको शब्दार्थ भी दूंगी और उनका भावार्थ भी दूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।